हेलो एवरीवन, अभिनव नाम है मेरा, स्वागत करता हूं एक बार फिर से आप लोगों का आपके अपने YouTube channel maths by Abhinav Rajput में और Prime Time 2.0 में। आज हम लोग Algebra स्टार्ट करने वाले हैं और ये फर्स्ट क्लास है, तो थोड़ा हम बेसिक से स्टार्ट करेंगे और धीरे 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 ऊपर जाएंगे और काफी ऊपर जाएंगे। इसमें मैं अभी एक्सपेक्ट कर रहा हूं एटलीस्ट 14 टू 15 वीडियोस आनी चाहिए, 14 के अप्रॉक्स। अगर सब में मैं 250 क्वेश्चंस भी लूं तो 250, हाँ मतलब 14 के अप्रॉक्स। ओके, तो इतने वीडियोस आएंगी और I hope आप रेगुलर हो। रेगुलर होना बहुत जरूरी है आप लोगों के लिए। एक चीज हमेशा ध्यान रखना, SSC जो है ना वो एग्जाम है, ऐसे बच्चे निकालते हैं जो एंड तक डटे रहते हैं। ऐसा बच्चा नहीं निकालता जो बहुत तेज हो। अगर बहुत तेज है ना तो वो बैंकिंग निकालेगा, वो यूपीएससी निकालेगा, बट SSC में ना वो बच्चा ही निकाल पाता है जो कंसिस्टेंट रहता है। तो आपको कंसिस्टेंट होना है, सारे चैप्टर्स करने हैं, बुक्स की प्रैक्टिस करनी है, मॉक्स देने हैं, बस रेगुलर रहना है, निकल जाएगा। ओके, आज हम लोग पॉलिनोमियल्स के बारे में पढ़ेंगे। Algebra का बेसिक्स है, कई बार इससे क्वेश्चन आ जाते हैं, तो हम उसके बारे में थोड़ा सा थ्योरी पोर्शन आज ज्यादा है, हालांकि न्यूमेरिकल्स भी ले रखा है बट थ्योरी पोर्शन है, और मैं समझाऊंगा कि आपको पॉलिनोमियल होता क्या है। बेसिकली Algebra के बारे में मैं आपको बता दूं, Algebra वही चीज है जिससे ना बच्चे MATHS में, जो एक्चुअली में ना MATHS में खौफ लाता है बच्चों के अंदर। सिक्स सेवंथ एट्थ क्लास में ही पता चल जाता है कि आप MATHS से प्यार करने वाले हो या नफरत करने वाले हो। नाइन टेंथ में भी इसका रोल है। तो सिक्स से लेके टेंथ तक हमेशा आप Algebra पढ़ोगे और टेंथ तक आपकी Algebra इतनी स्ट्रांग हो जाती है कि आप इलेवन ट्वेल्थ में Algebra कर रहे होते हो, आपको पता ही नहीं चलता। ये जितने भी आप इक्वेशंस देखते हो, स्क्वायर की वैल्यू, प्लस को उधर लेके जाना, माइनस को इधर लेके जाना, ये सब Algebra में आता है, सब Algebra में आता है। आज हम उसी के बारे में पढ़ने वाले हैं। क्लासेस की पीडीएफ के लिए Telegram Channel और मुझसे जुड़ने के लिए आप इंस्टाग्राम पे कनेक्ट हो सकते हो। ओके, देखो सबसे पहले पॉलिनोमियल क्या होता है। पॉलिनोमियल क्या होता है, इसको हम पॉलिनोमियल कहते हैं, हिंदी में ना इसको बहुपद कहते हैं। आपने अक्सर टर्म देखा होगा जैसे x is equal to six, तो ये x minus six is equal to zero हो जाएगा। ये I hope आप सबको पता होगा कि अगर मान लो x plus three is equal to six है तो ये थ्री उधर जाके माइनस हो जाएगा, तो सिक्स माइनस थ्री। ओके, अगर यहां पे x minus three is equal to six होता तो x is equal to six plus three हो जाता। अगर x इंटू थ्री होता तो x is equal to six upon में थ्री हो जाता, और x को अगर डिवाइड में थ्री होता और सिक्स तो x उधर जाके मल्टीप्लाई हो जाता। ओके, ये चार चीजें हैं जो आपको ऑलरेडी आता है, I know. तो ये चीजें आपने पढ़ रखी है पहले, और ये भी Algebra ही है, सब कुछ Algebra है। ध्यान रखना, जितने भी आप MATHS पढ़ते हो ना, सब एक तरह से Algebra के अंदर आ जाता है, क्योंकि क्वाड्रेटिक इक्वेशंस बनते हैं, लीनियर इक्वेशंस बनते हैं, ये सब पॉलिनोमियल के अंदर आ जाता है। ओके, अब सबसे पहले देखो पॉलिनोमियल क्या होता है। कोई भी टर्म जो आप देख रहे होते हो ना, जो प्लस माइनस में लिखा रहता है, जो भी आप लिखा हुआ देख रहे हो ना, एक तरह से देख लेना वो पॉलिनोमियल है। वो क्या है? वो पॉलिनोमियल है, जो भी पद है, ठीक है। इसमें दो चीजें होती है, इसमें दो चीजें होती है। एक होता है हमारा वेरिएबल, जिसको हम हिंदी में कहते हैं चर, और एक होता है हमारा कांस्टेंट, अचर। देखो वेरिएबल क्या है? जो बदलता रहता है। फॉर एग्जाम्पल उम्र के बारे में बात करें तो अभी जो मेरी उम्र है, कल जो मेरी उम्र होगी वो चेंज हो जाएगा, परसों फिर चेंज हो जाएगा। समय है, चेंज होता रहता है, ये फिक्स नहीं रहता है। ओके, या फिर तुम कह लो दिमाग हमारा माइंड या तो बढ़ेगा या घटेगा, कांस्टेंट नहीं रहता है। तो ये सारे वेरिएबल्स होते हैं। जहां कहीं भी आप X Y Z P K Z ये सब देखते हो ना, वो सब वेरिएबल्स होते हैं। क्यों? क्योंकि उनकी आप कोई भी वैल्यू रख सकते हो। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं बोलूं कि x is equal to y, okay, x is equal to y, अब बताओ x की क्या वैल्यू है? तो अगर मैं x की वैल्यू वन पुट करूं तो y की वैल्यू भी वन हो जाएगी, x की वैल्यू टू पुट करूं तो y की वैल्यू भी टू आ जाएगी, अगर मैं x की वैल्यू फाइव पुट करूं तो y की वैल्यू फाइव आ जाएगी। तो कितने भी चीजें बदलता रहेगा, बदलता रहेगा। तो इसको हम बोलते हैं वेरिएबल्स। आप किसी भी इक्वेशंस में जब आप x और y देखोगे ना, उसी को वेरिएबल कहते हैं, उसको चर कहते हैं। फिर कांस्टेंट क्या होता है? जो चेंज नहीं होता। अगर मैं आपसे पूछूं कि टोटल कितने महाद्वीप है या कितने महासागर है, तो आप बोलोगे सात या पांच। ओके, मतलब महासागर आई गेस, यार मैं भूल गया हूं, महाद्वीप सात है, महासागर पांच है। तो बेसिकली ये कांस्टेंट है, ये फिक्स है, ये फिक्स है। एशिया में कितने कंट्री है, ये फिक्स है। ओके, ये एक तरह से कांस्टेंट है। जैसे आपकी फैमिली में कितने मेंबर है, छह मेंबर है, कल को बढ़ेगा नहीं, ठीक है, मतलब बढ़ेगा आगे चल के, आप शादी करोगे एक बढ़ जाएगा, लेकिन फिर वही है ना, थोड़े दिन बाद दादा दादी भी निकल लेंगे। तो इस तरीके से मतलब ये चीजें फिक्स रहती है, आप किसी भी समय पे माप सकते हो, उसको कांस्टेंट कहते हैं। जैसे अगर मान लो मुझसे अभी पूछे क्या टाइम हो रहा है, तो अभी पौने दस हो रहा है, जब मैं ये वीडियो शूट कर रहा हूं नौ बज के चालीस मिनट हो रहा है। तो ये अगर मैं फिक्स पॉइंट पे नापूं तो वो कांस्टेंट है, ठीक है, जो फिक्स है वो चेंज नहीं होगा। अभी क्या समय हो रहा है, नौ चालीस, फिक्स है वो, तो वो कांस्टेंट है जो चेंज नहीं होता। तो जो आप वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स देख रहे होते हैं ना, वो कांस्टेंट होता है। वो क्या होता है? कांस्टेंट होता है। आई होप आपको वेरिएबल और कांस्टेंट समझ में आ गया। जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं लिखूं six x plus three is equal to zero, अब बताओ इसमें कांस्टेंट क्या है? तो इसमें कांस्टेंट है थ्री और जीरो, वेरिएबल क्या है? एक्स। वेरिएबल क्या है? एक्स। आई होप क्लियर होगा यहां तक। अब पॉलिनोमियल के कुछ टाइप्स होते हैं, जैसे कि देखो पहला होता है मोनोमियल।
मोनोमियल जैसे x, y, p, t, six x square, eight x की क्यूब, नाइन वाई, जेड की क्यूब, ये सब क्या है? अब देखोगे ये एक टर्म है, ये भी एक है, ये भी एक है, ये सारे क्या है? सिर्फ एक है। तो अगर एक पद हो, अगर एक पद हो तो उसको हम क्या बोलेंगे? मोनोमियल, सिर्फ एक पद हो तो। अगर दो हो तो, अगर दो हो तो हम बोलेंगे बाइनोमियल। फॉर एग्जाम्पल जैसे अगर मैं लिखूं x plus y, t plus six, x square plus five, nine x की क्यूब प्लस सिक्स, एट टी की क्यूब प्लस फाइव, टी की पावर हंड्रेड, ये सब क्या है? ये है बाइनोमियल, जिसमें दो टर्म्स होते हैं, जैसे एक टर्म ये, एक टर्म ये, दो टर्म। पावर क्यूब कुछ भी हो सकता है, ध्यान रखना। अभी हम पॉलिनोमियल की बात कर रहे हैं, तो एक पद है तो मोनोमियल, दो पद है तो बाइनोमियल। बाइनोमियल मतलब जिसमें दो पद होते हैं, द्विपद बोल सकते हो इसको, ओके। और एक होता है ट्राइनोमियल जिसमें तीन होते हैं। ऐसे ही आप कितने भी बना सकते हो, क्वाड्रोनियल होगा जिसमें चार टर्म्स होंगे। तो ये बाइनोमियल के टाइप्स होते हैं। आई होप क्लियर होगा यहां तक। अब आगे देखो, पॉलिनोमियल में हम पढ़ते हैं आगे, एक एक टर्म होता है डिग्री, ठीक है। फॉर एग्जांपल जैसे मैंने एक इक्वेशन लिखा सिक्स एक्स प्लस थ्री, एक इक्वेशन लिखा मैंने eight t square plus five t की क्यूब प्लस सिक्स, एक मैंने लिखा नाइन एक्स की क्यूब टी की क्यूब प्लस में वाई की पावर थ्री प्लस में मान लो फाइव, ओके। एक टर्म लिख दिया मैंने मान लो सिक्स एक्स की क्यूब प्लस में y की पावर फोर प्लस में z की पावर सिक्स। मैंने ये चार टर्म लिख दिए। अब मैंने पूछा बताओ इसकी डिग्री क्या है, ओके, इसकी डिग्री क्या है। मैंने इसका हिंदी देखा, हिंदी मेरे को समझ में नहीं आ रहा था कि मतलब आ, हिंदी इसका क्या है, इसका डिग्री को डिग्री लिख रखा था गूगल ने भी। तो डिग्री होता है बेसिकली, ध्यान रखना, लिख लो समझ में आ जाएगा, हाईएस्ट पावर। ये क्या होता है? हाईएस्ट पावर ऑफ वेरिएबल। जो भी वेरिएबल होगा ना उसका जो हाईएस्ट पावर है ना उसको हम क्या बोलेंगे? डिग्री। जैसे इस क्वेश्चन में देखो हाईएस्ट पावर क्या है, यहां पे वेरिएबल है x, x की पावर कुछ भी नहीं है, जहां कुछ भी नहीं हो वहां भगवान होते हैं, यानी वन होता है, ओके। तो इसका डिग्री क्या है? वन। इसका डिग्री क्या हो जाएगा बेसिकली आपका, पहले वाले का डिग्री क्या है? वन। दूसरे में देखोगे टी स्क्वायर है, यहां टी के क्यूब है, तो डिग्री कितना हो जाएगा? तीन। डिग्री कितना हो जाएगा? थ्री। इसमें देखोगे तीन थ्री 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 ही है, तो थ्री आ जाएगा। हाईएस्ट देख रहे हैं हम, टर्म एक्स वाई जेड पे ध्यान नहीं देखना, हमें बस पावर देखना है। जैसे देखो यहां एक्स की पावर तीन है, वाई की पावर चार है, जेड की पावर छह है, तो z की पावर सिक्स जो है, यानी सिक्स क्या हो गया, डिग्री हो गया। क्या बोलते हैं इसको, degree. Okay, I hope clear होगा कि डिग्री क्या होता है। देन एक होता है हमारा कोएफिशिएंट। जैसे मैंने ना यहां लिख दिया एक इक्वेशन सिक्स एक्स की क्यूब प्लस में सिक्स एक्स स्क्वायर प्लस में सिक्स एक्स प्लस में सिक्स। ओके, एक लिख दिया मैंने एट एक्स की क्यूब प्लस में नाइन एक्स स्क्वायर प्लस में फोर एक्स प्लस में six is equal to zero. Okay, अब देखो कोएफिशिएंट क्या होता है, जो बगल में बैठा हुआ है, जो किसी के पड़ोस में बैठा हुआ है ना, उसको हम क्या बोलेंगे, कोएफिशिएंट। जैसे फॉर एग्जांपल अगर मुझसे पूछा जाए कोएफिशिएंट ऑफ एक्स की क्यूब, तो पहले वाले इक्वेशन में सिक्स है, दूसरे वाले में क्या है, आठ है, जो उसके साथ है, जो उसके साथ है। ओके, इसको हम एक्स ही रहने देते हैं बस, ठीक है। अब देखो अगर मैं लिख दूं coefficient of x square, same है यहां पे, बताओ एक्स स्क्वायर के साथ क्या है, पहले वाले में सिक्स है, दूसरे वाले में नाइन है। अगर मैं बोलूं एक्स का कोएफिशिएंट क्या होगा, तो एक्स का कोएफिशिएंट यहां पे छह है और यहां पे देखो एक्स के साथ क्या है, कुछ भी नहीं दिख रहा, वन जरूर होता है, और दूसरे वाले में क्या हो जाएगा, वन। और जिसके साथ वेरिएबल नहीं है उसको हम बोलेंगे कांस्टेंट। और बताओ इस क्वेश्चन में कांस्टेंट कितना है, पहले वाले में भी छह है, दूसरे वाले में भी सिक्स है, सिक्स है। तो ये इसको हम बोलते हैं कोएफिशिएंट। आई होप क्लियर होगा, इस पे बहुत ज्यादा डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है। I know आप लोग ग्रेजुएट हो गए आए हो तो इतना आता होगा, इवन ट्वेल्थ भी क्रॉस किया है तो ये आपको आ रहा होगा कि कोएफिशिएंट क्या होता है। तो बगल वाले को हम क्या बोलते हैं, कोएफिशिएंट। अब देखो कोएफिशिएंट का ना कई बार यूज होता है। फॉर एग्जाम्पल जैसे अगर मैं मैं पूछूं आपको, बोल दूं ए एक्स की क्यूब प्लस में six x square is equal to मान लो नाइन एक्स की क्यूब प्लस में बी एक्स स्क्वायर। अब बताओ ए कितना होगा, बी कितना होगा। अगर ये इक्वेशन इस इक्वेशन के इक्वल है तो बताओ ए और बी के इक्वल, ए और बी की वैल्यू कितनी होगी। ये आपसे एक सिंपल सा सवाल पूछा गया है। तो देखो कितना आसान है कंपेयर करना, हमेशा ना कोएफिशिएंट को कंपेयर करो। फॉर एग्जांपल देखो यहां x के क्यूब के साथ a है, यहां x के क्यूब के साथ नाइन है, तो जरूर a की वैल्यू कितनी होगी, नाइन। यहां देखो एक्स स्क्वायर के साथ सिक्स है, यहां एक्स स्क्वायर के साथ b है, तो जरूर b की वैल्यू सिक्स है। अब अगर इसी क्वेश्चन में मैं अगर यहां पे मान लो प्लस में c भी कर देता, प्लस में c, अब बताओ c की वैल्यू कितनी होगी। अब आप बताओ c की वैल्यू कितनी होगी। अब आपको क्या करना है, सिंपल आपको इक्वेशन देखना है। क्या इस इक्वेशन में कोई भी कांस्टेंट टर्म दिख रहा है जो अकेला हो? नहीं, तो जरूर जीरो रहा होगा, जो दिख नहीं रहा वो जीरो है। अब जैसे मान लो मैं यहां पे लिख दूं dx की पावर फोर, अब यहां देखो यहां x की पावर फोर है ही नहीं, तो उस केस में d की वैल्यू कितनी आ जाएगी, जीरो आ जाएगी।
आई होप पॉलिनोमियल यहां तक आपको क्लियर होगा। ओके है। अब देखो पॉलिनोमियल में ही ना हम पावर्स देखते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल अगर जैसे ये एक इक्वेशन है ax plus by plus में c is equal to zero. एक इक्वेशन है ax स्क्वायर प्लस में b y स्क्वायर प्लस में c। एक इक्वेशन है ये ax स्क्वायर प्लस में bx plus c is equal to zero. A है ax प्लस में bx plus c is equal to zero. A है हमारा ax के क्यूब प्लस में bx प्लस में c is equal to zero. Okay, ये तीन इक्वेशन है। अगर हाईएस्ट पावर वन हो, अगर हाईएस्ट पावर वन हो, अगर हाईएस्ट पावर वन हो तो उसको हम बोलते हैं लीनियर इक्वेशन। ठीक है, हिंदी में हम बोलेंगे रेखीय समीकरण। ये कब बोलेंगे हम? जब हाईएस्ट पावर वन हो। अगर हाईएस्ट पावर टू है तो हम हिंदी में, इंग्लिश में बोलते हैं इसको क्वाड्रेटिक इक्वेशन। डिग्री को घात बोलते हैं। ओके, याद आ गया मुझे, डिग्री को घात बोलते हैं। ओके, अभी जो मैंने बताया था ना डिग्री हाईएस्ट पावर, उसको घात बोलते हैं। क्वाड्रेटिक इक्वेशन को बोलते हैं द्विघात समीकरण। हाईएस्ट पावर थ्री है तो हम इसको बोलेंगे क्यूबिक इक्वेशन। ठीक है, घन समीकरण। ओके है। तो अभी हम बारी बारी से इन तीनों के बारे में पढ़ने वाले हैं। पहले हम पढ़ेंगे लीनियर इक्वेशंस। अभी मैं पहले थ्योरी बता रहा हूं और एंड में 11 क्वेश्चंस मैं आज बताऊंगा आपको, और आपके होमवर्क में दिए गए हैं 23 क्वेश्चंस। तो होमवर्क के क्वेश्चंस एक्चुअली में पेड वाले बच्चों के लिए है, तो उसके लिए आपको हमारा नीचे डिस्क्रिप्शन में बैच है, वो ज्वाइन करना पड़ेगा। बाकी ये करने के बाद आप कोई भी चैप्टर अपने बुक से लगा सकते हो, लेकिन पेड वाले बच्चों को कोई और बुक लगाने की जरूरत नहीं है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। मैंने साथ में ले रखा है ताकि इसकी बार बार जरूरत पड़ने वाली है। तो पहले हम ना लीनियर इक्वेशंस क्या क्या पढ़ने वाले हैं वो मैंने आज लिख रखा है। लीनियर इक्वेशन मैं स्टार्टिंग में बोलना भूल गया, अपने साथ एक रजिस्टर निकाल लो और जो जो लिखवा रहा हूं उसको लिखते रहो। ओके, क्योंकि आपको पता है मैं एनोटेशन की पीडीएफ नहीं देता हूं, क्योंकि मुझे मेरा मानना है कि बच्चों को खुद से लिखना चाहिए। जब तक आप लिखोगे नहीं आपको समझ में नहीं आएगा। तो लीनियर इक्वेशन आपको पता ही है क्या होता है, जैसे ax प्लस में by प्लस में c is equal to zero. ये क्या है? ये एक लीनियर इक्वेशन है। ठीक है, मान के चलो a1 b1 c1 is equal to zero, यानी a n a one x one b one y one और बी वन वाई प्लस में c is equal to zero. एक और इक्वेशन दे रखा है, मान लो a two x प्लस में b2y प्लस में c2 is equal to zero. ठीक है, ये दो इक्वेशंस दे रखे हैं। ओके, दो इक्वेशंस दे रखे हैं। अब इनके बीच में ना कुछ रिलेशनशिप होता है, वो आपको पढ़ना चाहिए। देखो कैसे, पहला है a1 अपॉन में a2 is equal to b1 upon में b2। अगर कभी भी कभी भी a1 अपॉन में a2 is equal to b1 upon में b2 is equal to c1 upon में c2 हो, मतलब एक तरह से ये दो इक्वेशंस है। इक्वेशंस हमेशा लाइन की होती है। ठीक है, मैं थोड़ा पीछे जाके ना एक बार आपको समझा देता हूं ये इक्वेशन होता क्या है। जैसे मान लो मैंने एक इक्वेशन लिख दिया 6x plus y is equal to मान लो 3। तो ये है क्या एक्चुअली में, ये ना एक इक्वेशन है, एक समीकरण है जो बेसिकली ये एक लाइन है। क्या है ये? ये एक लाइन है। अब इस लाइन को हम ड्रॉ कैसे कर सकते हैं, तो देखो ऐसे, मैंने यहां पे एक x बनाया, एक y बनाया। अगर मैं x की वैल्यू जीरो पुट कर दूं तो y की वैल्यू थ्री आ जाएगी। ठीक है, अगर मैं x के बदले देखो सिक्स इंटू में जीरो प्लस में y is equal to three put कर दूं तो y की वैल्यू कितनी आ गई, थ्री आ गई। और अगर मैं y की वैल्यू जीरो पुट कर दूं तो six x plus zero is equal to three, तो x की वैल्यू आ जाएगी थ्री बाई सिक्स यानी वन बाई टू। क्लियर है, वन बाय टू। तो बेसिकली ये एक इक्वेशन था, ये एक समीकरण था जो बेसिकली एक लाइन है। अब लाइन कैसे ड्रॉ करोगे तो आपको ये ग्राफ आता ही होगा। ओके, ये ग्राफ पता आता होगा। देखो x की वैल्यू जीरो, y की वैल्यू थ्री, तो ये होता क्या, ये y की वैल्यू होती है, ये x की वैल्यू होती है। इधर x one two three four five, इस side minus minus one minus two minus three, infinity तक चलता रहता है। ऊपर y one two three four five और नीचे minus one minus two minus three minus four, ऐसे चलता रहता है। ठीक है, अब देखो x is equal to zero, y is equal to three, यहां पे x जीरो होता है, y भी जीरो होता है, तो x जीरो तो यहां है और y थ्री यहां है, तो एक पॉइंट तो इसकी बात हो रही है, एक एक किसकी बात हो रही है, इसकी हो रही है। दूसरा क्या है, y जीरो, y जीरो और x वन बाई टू, तो वन बाई टू तो यहां होगा। ठीक है, तो अब जब इन दोनों को मिला देते हो ना तो ये एक इक्वेशन बनता है ना, ये वही इक्वेशन है। ये जो लाइन बन रहा है ना, लाइन सेगमेंट कह लो इसको, ये यही है, ये एक लाइन है बेसिकली, लाइन सेगमेंट नहीं, six x plus y is equal to three, यही एक लाइन है। और और वैल्यू पुट करते रहोगे ना तो हमेशा ये इसी लाइन में एक सीधा जाएगा। तो बेसिकली इसी को हम लाइंस कहते हैं, इसी को हम इक्वेशंस कहते हैं। तो जैसे इस क्वेश्चन में दो इक्वेशन दे रखे हैं, यानी दो अलग अलग लाइन है। तो किसी भी केस में ध्यान रखना, अगर किसी भी केस में a1 अपॉन में a2, b1 अपॉन में b2, c1 अपॉन में c2 हो, तो इसको हम बोलते हैं इनकंसिस्टेंट या फिर मैनी सॉल्यूशन। हिंदी में बोलते हैं असंपाती, सॉरी संपाती।
ठीक है। अब देखो इस, इन सब का मतलब क्या है, सिंपल सी बात है, मैंने लिख तो दिया मैनी सोल्यूशन, इनकंसिस्टेंट, संपाती क्या है। देखो कभी भी अगर a1 upon में a2, b1 upon में b2, c1 upon में c2 आ जाए ना कभी भी, ठीक है, मैं जैसे एक एग्जांपल लेता हूं, मैं ना दो इक्वेशंस लेता हूं, ठीक है। अब समझो इस चीज को, इसी को मैं थोड़ा डिटेल में करवा रहा हूं क्योंकि आपको ना समझ में आना चाहिए कि ये वर्क कैसे करता है। तो मैंने जैसे एक इक्वेशन ले लिया x minus two y is equal to zero, एक इक्वेशन ले लिया मैंने से नहीं नहीं एक इक्वेशन ले लिया मैंने two x minus three y minus nine is equal to zero, एक इक्वेशन ले लिया मैंने four x plus six y minus eighteen is equal to zero. Okay, अब एक काम करता हूं, मैं दोनों का ना इक्वेशन बनाता हूं, समझना, दोनों को मैं एक ग्राफ पे शो करने की कोशिश कर रहा हूं। तो पहले इसको देखो, x y, जब मैं x के बदले जीरो पुट कर दूं, ये इसको मैं ऐसे लिख सकता हूं ना, two x minus three y is equal to nine, x के बदले जीरो पुट कर दूं तो y की वैल्यू आ जाएगी माइनस थ्री, y की वैल्यू जीरो पुट कर दूं तो x की वैल्यू आ जाएगी फोर पॉइंट फाइव। क्लियर है? समझो, x zero y minus three approx यहां आएगा और दूसरा y zero x four point five approx यहां आएगा, तो ये इक्वेशन कुछ ऐसा बनेगा। क्लियर है? ये इक्वेशन कुछ ऐसा बनेगा, देख लेते हैं, वन टू थ्री फोर फाइव, ठीक है, वन टू, ये माइनस थ्री है, ठीक है, minus two minus one, one two three four, ये है फाइव, ठीक है। ये इक्वेशन मैंने बना दिया। अब देखो, अब इसका भी बनाता हूं मैं, तो इसको तो मैं four x plus six y is equal to eighteen लिख सकता हूं। तो अब देखो ये ग्राफ कैसे बनेगा, x मैंने जीरो ले लिया, y की वैल्यू थ्री, अगर मैं y की वैल्यू जीरो ले लूं, अगर मैं y की वैल्यू जीरो ले लूं तो x की वैल्यू आ जाएगी फोर पॉइंट फाइव, ठीक है। इक्वेशन गलत लिया है क्या मैंने? ये माइनस था, सॉरी ये माइनस था, ओके, इसमें ना ये माइनस है, ठीक है, ये माइनस सिक्स है, ओके, ये थोड़ा सा करेक्शन है, आप कर लेना। देखो अब four x minus six y है, तो जब मैं x zero रखूं ना तो y की वैल्यू माइनस थ्री आई है, y की वैल्यू जीरो पुट करूं तो x की वैल्यू फोर पॉइंट फाइव आएगी। ये देखो सेम बन गया ना, सेम बन गया ना। तो जब मैं ड्रॉ करने के लिए जाऊंगा ना तो ऐसा ही एक इक्वेशन बन जाएगा, यानी कि एक ही लाइन के दो इक्वेशन है ये, या यूं कह लो ये दो ऐसे लाइन है जो एक ही जगह से गुजर रहा है। जैसे पहला वाला ऐसे गुजर रहा है तो दूसरा वाला ऐसे गुजर रहा है। तो आप कितनी भी वैल्यू निकाल सकते हो, देख लो कितनी वैल्यू निकाल दो। अब आगे चल के मैं कोई एक और वैल्यू पुट करूं, निकल जाएगा, फिर कोई एक पुट करूं निकल जाएगा, फिर कोई एक पुट करूं निकल जाएगा। तो इनमें क्या होता है कि इसी को हम बोलते हैं मैनी सॉल्यूशन। यानी अगर आपसे पूछा जाए कि इस क्वेश्चन में x और y की कितनी पॉसिबिलिटीज है, आप बोलोगे इनफाइनाइट, इनफाइनाइट बहुत है, जितने आप चाहो उतने बना सकते हो। ये क्या है? इनफाइनाइट सॉल्यूशन है, इनफाइनाइट, ठीक है, मैनी सॉल्यूशन, कितने भी बना सकते हो। तो ये एक केस होता है। दूसरा, जब a1 upon में a2 is equal to b1 upon में b2 is not equal to c1 upon में c2, ये इक्वेशन बने। तो चलो अब मैं ऐसा एक इक्वेशन लेके दिखाता हूं आपको। अब जैसे एक इक्वेशन ले लिया मैंने, x plus two y minus four is equal to zero, two x plus four y minus eight is equal to zero. Okay, मान के चलो एट या फिर मैं टेन ले लेता हूं इसको, ठीक है। समझना इस क्वेश्चन में क्या है, x plus two Y पहले वाले में फोर है और इस वाले में two x plus four y is equal to ten है। अगर आप इक्वेशन देखोगे, ये वाला इक्वेशन सेटिस्फाई कर रहा है, कौन सा वाला? ये वाला इक्वेशन कि a1 upon में a2 is equal to b1 upon में b2 is not equal to c1 upon में c2। इसमें यही है, देखो यहां पे a x के साथ वन है, यहां पे टू है, यहां पे y के साथ टू है, x के साथ सॉरी y के साथ फोर है, और इधर देखोगे तो ये बेसिकली माइनस फोर है और ये माइनस टेन है। तो ये और ये तो इक्वल है, बट ये इनके इक्वल नहीं है। ओके है, क्लियर है। अब मैं ना इनका इक्वेशन बनाता हूं। पहले वाले का देखो x y, x zero put किया, y की वैल्यू टू, y zero put किया, x की वैल्यू फोर। ये पहले वाले का बना है। इस वाले का देखो x और y, अगर मैं x की वैल्यू जीरो पुट कर दूं, y की वैल्यू टू पॉइंट फाइव, y की वैल्यू जीरो पुट कर दूं तो x की वैल्यू फाइव। क्लियर है। अब मैं इक्वेशन बनाता हूं, देखो x की वैल्यू जीरो, y की वैल्यू टू अप्रोक्स यहां, x की वैल्यू चार, y की वैल्यू जीरो अप्रोक्स यहां। तो एक इक्वेशन तो ये बन गया, ये पहला वाला इक्वेशन बनाया मैंने, ठीक है। अब देखो सॉल्यूशन का मतलब होता है कितनी बार वो टच हो रहा है। जैसे पहले वाले इक्वेशन में आपने देखा हो कि दो इक्वेशन ऐसे जा रहा है, that means कि कितने भी सॉल्यूशन कितनी बार टच हो रहा है, इनफाइनाइट टच हो रहा है भैया, एक के ऊपर दूसरा चढ़ के जा रहा है, तो इनफाइनाइट सॉल्यूशन है। अब ये वाला देखते हैं कि कितना टच होगा, कितनी बार टच हो रहा है। तो पहला वाला इक्वेशन का तो ये बन गया, दूसरे वाले का बनाते हैं एक्स जीरो वाई टू पॉइंट फाइव, ठीक है, ये टू था, टू पॉइंट फाइव थोड़ा ऊपर होगा। ओके, यहां देखो y जीरो एक्स फाइव, तो अप्रोक्स यहां होगा। तो ये वाला इक्वेशन ये बन रहा है। अब एक बात बताओ, कहीं भी भी रूपरेखा से लग रहा है कि कहीं पे टच होने वाला है? ये कभी टच नहीं होगा। क्यों? क्योंकि ये ना पैरेलल लाइन है, ये दोनों एक दूसरे के पैरेलली चलेंगे, पैरेलली चलते रहेंगे चलते रहेंगे, लेकिन कभी टच नहीं होगा। तो अगर कभी टच नहीं होगा तो क्या एक्स और वाई की वैल्यू पॉसिबल है? नहीं, नेवर, नेवर एवर। इसी को हम बोलते हैं नो सॉल्यूशन।
असंपाती। आई थिंक इसको कंसिस्टेंट और इसको इनकंसिस्टेंट कहते हैं, मैं थोड़ा सा इसमें वो हूं। असंपाती यानी कोई सॉल्यूशन नहीं है। और एक चीज देखना, आंख बंद करके कभी भी इक्वेशन में क्वेश्चन आएगा ना, हमेशा इसी पे आएगा, हमेशा इसी पे आता है। मैं दिखाऊंगा आगे चल के कैसे, ठीक है। दो चीज हो गया, कभी भी a1 अपॉन में a2, b1 अपॉन में b2 is equal to c1 upon में c2 हो तो मैनी सॉल्यूशन होता है, और अगर ये है तो नो सॉल्यूशन होता है। एक और है, तीन पॉइंट से टोटल इसमें तीन पॉइंट है। तीसरा पॉइंट में क्या होता है, अगर कभी भी a1 अपॉन में a2 is not equal to b1 upon में b2 आ जाए, ठीक है, is equal to c1 upon में c2 है, लिखो ना लिखो कोई फर्क नहीं पड़ता, छोड़ो इसको। कभी भी अगर a1 अपॉन में a2 is equal to is not equal to b1 upon में b2 होना, तो उस केस में क्या होता है, चलो एक बार फिर से इक्वेशन बनाते हैं, फिर से एक बार इक्वेशन बनाते हैं। तो दो इक्वेशन हम फिर से ले रहे हैं, एक है हमारा x minus two y is equal to zero, एक है हमारा three x plus four y minus twenty is equal to zero, ठीक है। अब समझना इस चीज को, अगर मैं इसको आ, वो वाला इक्वेशन देखूं तो इसके साथ वन है, इसके साथ थ्री है, इसके साथ माइनस टू है, इसके साथ फोर है, तो ये इक्वल नहीं है, सेटिस्फाई हो रहा है। अब मैं अगर ग्राफ बनाने की कोशिश करूं तो देखो इसका ग्राफ बनेगा एक्स वाई। इस क्वेश्चन में ना आप जीरो जीरो पुट नहीं करोगे, एक्स जीरो तो वाई भी जीरो हो जाएगा, वाई जीरो पुट करो तो एक्स भी जीरो हो जाएगा, तो कुछ और पुट करना है, जो मन में आए पुट कर दो। जैसे मैंने वाई की वैल्यू पांच पुट कर दी तो टेन, एक्स की वैल्यू टेन आ जाएगी। ऐसे एक्स की वैल्यू मान लो मैंने पुट कर दी ट्वेंटी, ये ट्वेंटी है, उधर जाके माइनस ट्वेंटी, वाई की वैल्यू आ जाएगी टेन। तो इसका इक्वेशन बना दिया मैंने पॉइंट्स। अब इसका देखो एक्स वाई, अगर मैं एक्स के बदले जीरो ले लूं तो वाई की वैल्यू पांच आ जाएगी, वाई की वैल्यू जीरो ले लूं तो एक्स की वैल्यू कुछ सिक्स पॉइंट सिक्स सिक्स आएगी। क्लियर है? अब अगर मैं ग्राफ बनाऊं तो देखो y फाइव एक्स टेन, ठीक है, y फाइव एक्स टेन ये वाला पॉइंट होगा। पहले जीरो जीरो चल रहा था, ध्यान रखना जीरो जीरो चल रहा था ना, तो हम सीधा वाला ले लेते थे, ठीक है, ये वाला इधर इधर। लेकिन जब बोलूं एक्स एक्स टेन तो एक्स टेन तो यहां पे है, सीधी रहे, और वाई फाइव यहां है, तो एक पॉइंट तो ये हो गया। फिर क्या है, एक्स फाइव सॉरी वाई टेन यहां पे होगा और ये कुछ ट्वेंटी, तो अप्रोक्स इधर की तरफ, तो ये यहां के करीब बनेगा, ठीक है, ये ट्वेंटी मान लेते हैं। तो एक इक्वेशन तो हमारा ये बन गया, एक लाइन तो हमारा ये खींच दिया हमने। क्लियर है? ये इससे जा रहा है नहीं जा रहा है, अभी उस पर छोड़ दो कि मतलब इससे जाएगा नहीं जाएगा, ठीक है, इस पे ध्यान मत देना कि ओरिजिन से जा रहा है नहीं जा रहा। अब इसको बनाते हैं, x is equal to zero, x is equal to zero, y is equal to five, तो ये रहा।
और अगर y की वैल्यू जीरो है तो x 6.6 है, तो 6.6 तो अप्रोक्स इधर की तरफ होगा, ठीक है। तो ये देखो एक इक्वेशन ये बन गया। अब बताओ ये कितनी बार टच हो रहा है और कहां टच हो रहा है? तो सिर्फ और सिर्फ यहां टच हो रहा है और ये कहीं टच नहीं हो रहा। क्यों? क्योंकि ये ऊपर से आया इधर से निकल गया और ये इधर से आया ऊपर निकल गया, तो ये एक ही बार टच होता है और मैक्सिमम इक्वेशन आपको इसी टाइप के मिलेंगे। तो इसको हम बोलते हैं यूनिक सॉल्यूशन। इसको हम क्या बोलेंगे? यूनिक सॉल्यूशन, यानी कि यूनिक है और एक सॉल्यूशन है। I hope कोई दिक्कत नहीं होगी। तो इसको हम हिंदी में कहते हैं प्रतिच्छेद, ठीक है, प्रतिच्छेद सॉल्यूशन। ओके, I hope कोई दिक्कत यहां तक नहीं है। तो अभी जो हम पढ़ रहे थे उसको हम बोलते हैं लीनियर इक्वेशन। लीनियर इक्वेशन से यही वाला क्वेश्चन पूछा जाता है। आप देख लोगे, मैंने SSC के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस कवर किए हैं, आप समझ जाओगे कि कैसे इसका आंसर देना है। तो I hope आपने इसको नोट कर लिया होगा। तो ये तो वो था जिसमें हाईएस्ट पावर वन था। अगर हाईएस्ट पावर टू हो तो क्या करेंगे? तो हम उसको बोलेंगे क्वाड्रेटिक इक्वेशन, द्विघातीय समीकरण, जिसमें हाईएस्ट पावर क्या है? दो है, तो उसको हम बोलेंगे द्विघातीय समीकरण जिसमें हाईएस्ट पावर दो है। और अगर टू, और English में हम बोलेंगे इसको क्वाड्रेटिक इक्वेशन। ये हमेशा इस फॉर्म में होता है, ए एक्स स्क्वायर प्लस में बी एक्स प्लस में c। Okay, a x square plus में बी एक्स प्लस में सी। तो मेनली ये जो इक्वेशन होता है ना, इसमें हम आ, ज्यादा फोकस करते हैं x की वैल्यू निकालने में। क्या करते हैं हम? x की वैल्यू निकालने में। फॉर एग्जांपल, जैसे एक इक्वेशन दे देगा आपको, आ, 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 जैसे मान लो कोई भी इक्वेशन हम अपनी अपनी मर्जी से भी मान ले मान सकते हैं। फॉर एग्जांपल, जैसे मैंने एक इक्वेशन ले लिया एक्स स्क्वायर प्लस में आठ इंटू पांच चालीस, फोर्टी एक्स, नहीं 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 नहीं, प्लस में thirteen x plus forty is equal to zero. ये एक इक्वेशन ले लिया। ओके, ये मैंने इक्वेशन ले लिया। अब अगर मैं इसको सॉल्व करूं, अब अगर मैं इसको सॉल्व करूं तो देखो क्या हो रहा है। ये ऐसे बनेगा एक्स स्क्वायर प्लस में एट एक्स प्लस में फाइव एक्स प्लस में forty is equal to zero. X common लिया, एक्स प्लस एट, यहां से हमने फाइव कॉमन ले लिया, एक्स प्लस एट, तो दो इक्वेशन आ गया, एक्स प्लस एट और एक्स प्लस फाइव। इन दोनों में एक्स प्लस एट कॉमन ले लो, x plus five is equal to zero. तो यहां पे x की दो वैल्यू आ जाएगी, एक माइनस फाइव और एक माइनस एट। क्लियर है? x की कितनी वैल्यू आई है? दो वैल्यू आई है। x की कितनी वैल्यू आई है? दो वैल्यू आई है, ध्यान रखना। अब ऐसे ही एक इक्वेशन ले लूं मैं, two x square minus eight is equal to zero, two x square minus eight is equal to zero. देखो तो two x square is equal to eight, x square is equal to four, x is equal to plus minus two.
फिर दो वैल्यू आ गई, प्लस टू माइनस टू। तो ये होता है क्वाड्रेटिक इक्वेशन, इसमें x की दो वैल्यू आती है, ध्यान रखना क्या होता है, इसमें x की दो वैल्यू आती है, बट लीनियर इक्वेशन में सिर्फ और सिर्फ एक एक, एक वैल्यू आती है, वो भी तब जब a1 upon में a2 is not equal to b1 upon में b2 हो, अदरवाइज उसमें सॉल्यूशन निकालना पॉसिबल नहीं होता है। I hope यहां तक कोई दिक्कत नहीं होगा। इसमें ना x निकालने का एक तरीका और होता है, इसमें x निकालने का ना एक और तरीका होता है, जैसे ये फॉर्मूला होता है, लिख सकते हो तुम d is equal to minus x is equal to minus b plus minus b square minus four a c upon में टू ए। ये एक और फॉर्मूला होता है, इससे भी आप x निकाल सकते हो, लेकिन ये सिर्फ और सिर्फ एक ही ऑप्शन में निकालना होता है क्योंकि ये थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है समझना कैसे। अभी मैं इसको रफ कर रहा हूं, मैं बताऊंगा कि इसको हम कब यूज करते हैं, ठीक है। ओके, एक d एक टर्म होता है, इसको ध्यान रखना d, और d का फॉर्मूला होता है b square minus four a c. क्या होता है, d is equal to b square minus four a c. आपको पता होना चाहिए b जो x के साथ है, a जो x स्क्वायर के साथ है और c जो कांस्टेंट है। ओके, इसकी तीन वैल्यू पॉसिबल है। पहला d ग्रेटर देन जीरो, एक d is equal to zero और एक d लेस देन जीरो। ये तीन वैल्यू इसकी पॉसिबल है, एक ग्रेटर देन जीरो और एक d is equal to zero और एक d is less than zero. Clear है? आई होप क्लियर होगा। तो देखो अगर d की वैल्यू जीरो से ज्यादा होता है ना, तो जो दो वैल्यू आएगी ना x की, जो दो वैल्यू आएगी x की वो अलग अलग आएगी, तो उसको हम बोलेंगे डिस्टिंक्ट। ठीक है, यानी जो x की वैल्यू आएगी ना वो अलग अलग आएगी। तो अभी जो मैंने आपको एक इक्वेशन बताया था, याद है, ये एक्स स्क्वायर प्लस में thirteen x plus forty is equal to zero. अब इसमें मैं d निकाल के दिखाऊं आपको, देखो इसमें d क्या निकलेगा, d is equal to क्या था, b square, d is equal to b square, यानी x के साथ तेरह है तो 169 माइनस फोर ए, x के साथ a था, c की वैल्यू 40 थी, तो क्या आ रहा है 169 minus 160 is equal to nine आ गया ना। देखो d अगर जीरो से ज्यादा है तो डिस्टिंक्ट वैल्यू आएगी, क्या आएगी, डिस्टिंक्ट वैल्यू, यानी अलग अलग वैल्यू। आई होप कोई दिक्कत नहीं होगा यहां तक। अब देखो अगर कभी भी d जीरो के इक्वल आ जाए, d क्या आ जाए, जीरो के इक्वल, ठीक है, d जीरो भी तो आ सकता है ना, अगर d जीरो आ गया ना तो हम उसको बोलेंगे इक्वल वैल्यू।
यानी बराबर। फॉर एग्जाम्पल जैसे मैंने एक इक्वेशन ले लिया x square minus four x plus four, x square minus four x plus four is equal to zero. Okay, अब देखो अगर मैं इसको सॉल्व करने के लिए जाऊं ना तो ऐसे होगा x square minus two x minus two x plus four is equal to zero. X common ले लिया, x minus two minus two common ले लिया, x minus two is equal to zero. अब देखो यहां दो इक्वेशंस बन रहे हैं, x minus two x minus two is equal to zero. तो x की दो वैल्यू आ रही है, दो और दो, मतलब एक्चुअली में तो एक ही वैल्यू आ रही है ना, तो दैट मीन्स कि दोनों वैल्यू जो है ना वो इक्वल है। अब इसमें अगर मैं d निकालने की कोशिश करूं, देखो अगर मैं इस क्वेश्चन में d निकालने की कोशिश करूं तो क्या आएगा देखना। अगर मैं इस क्वेश्चन में d निकालने की कोशिश करूं तो d आ जाएगा आपका x के साथ क्या है, फोर है, यानी b क्या है, फोर है, तो 16 माइनस फोर ए, a क्या है वन, c कितना है फोर है, तो देख लो 16 minus sixteen is equal to zero. एक तो डिस्टिंक्ट वैल्यू आ रही है और रियल वैल्यू आ रही है, यानी कि जो वैल्यू पॉसिबल है तो इक्वल वैल्यू आती है जब d की वैल्यू जीरो होती है। आई होप क्लियर होगा। अब एक और होता है मेनली जिसमें ना d की वैल्यू जीरो से कम हो, तो इसको हम बोलते हैं इमेजिनरी वैल्यू। इमेजिनरी वैल्यू क्या होता है, एक नंबर जो हम इमेजिन कर रहे हैं, आयोटा लगता है मेनली उस क्वेश्चन में, आप इस ये हमारे सिलेबस में नहीं है तो इसीलिए मैं आपको करवाऊंगा नहीं, बट ये इमेजिनरी वैल्यू होती है। तो कभी भी कोई नंबर जो होता है ना वो दो टाइप में होते हैं, एक होता है रियल नंबर, एक होता है इमेजिनरी नंबर। रियल नंबर जो एक्चुअली में पॉसिबल है और इमेजिनरी नंबर आप कह लो या रियल नंबर यूं कह लो कि जो नंबर लाइन पे रिप्रेजेंट करते हैं, इमेजिनरी नंबर को आप नंबर लाइन पे रिप्रेजेंट नहीं कर पाते हो। तो उस केस में क्या होता है, d is less than equal to zero. और इस केस में हम x की वैल्यू निकालते हैं ये वाला फॉर्मूला अप्लाई करके, minus p plus minus b square minus four a c upon में टू ए। अब जैसे एक इक्वेशन है, एक इक्वेशन है से x square plus nine x plus two is equal to zero. Okay, अब इसमें आप x की वैल्यू नहीं निकाल पाओगे, फैक्टर ही नहीं कर पाओगे, फैक्टर ही नहीं बनेगा। तो अब इसमें अगर मैं ये चेक करूं, देखो b स्क्वायर यानी 81 माइनस सॉरी मैंने उल्टा ले लिया, टू और नाइन होना चाहिए था यहाँ पे। तो देखो बी स्क्वायर यानी कि टू का four minus four into a, a one c nine, तो four minus thirty six minus thirty two, zero से कम आ गया ना। तो अगर जीरो से कम आए, d is less than equal to zero, तो इमेजिनरी इसका एक्स जो जो भी डी की वैल्यू आएगी ना वो एक तरह से इमेजिनरी आएगी। और इमेजिनरी का पता कैसे चलता है कि रूट में ना माइनस में आएगा, जो अगर रूट के अंदर माइनस में है ना, फॉर एग्जांपल मैं आपको थोड़ा बहुत समझा देता हूं ये क्या होता है। जैसे इसी क्वेश्चन को ले लो, इसी इक्वेशंस को ले लो, जैसे मैंने क्या लिया अभी x square minus two x plus nine is equal to zero. तो इस क्वेश्चन में अगर मुझे x की वैल्यू निकालनी हो, अगर मुझे इस क्वेश्चन में x की वैल्यू निकालनी हो तो मैं ऐसे लिखूंगा minus minus plus two plus minus b square यानी four minus four a c यानी थर्टी सिक्स अपॉन में टू। तो देखोगे two plus minus minus thirty two upon में टू। अब एक बात बताओ, 16 का रूट तो आपको पता है, अंडर रूट 16 क्या होगा, अंडर रूट 16 फोर होगा। लेकिन अगर मैं आपसे पूछूं माइनस अंडर रूट 16 क्या होगा, क्या आप माइनस फोर लिखोगे? नहीं। क्या आप प्लस फोर लिखोगे? नहीं। तो उसके उस, उसमें हम क्या करते हैं, माइनस की वैल्यू पुट कर देते हैं। माइनस की वैल्यू होती है आयोटा स्क्वायर। क्या होता है? आयोटा स्क्वायर। तो मैं इसको ऐसे लिख दूंगा माइनस आयोटा स्क्वायर इंटू में 16। अब देखो 16 का रूट फोर और आयोटा स्क्वायर है तो फोर आयोटा, इसकी वैल्यू फोर आयोटा हो जाएगा। तो ये जो आयोटा है ना वो इमेजिनरी नंबर है। ये बेसिकली अगर अंडर रूट के अंदर कभी भी रूट के अंदर माइनस आ जाए ना तो उसको हटाने के लिए होता है। आई होप आपको ये भी समझ में आ गया होगा। तो इस टाइप के क्वेश्चंस आएंगे कि आपसे बोला जाएगा कि जो रूट्स है ना इक्वेशंस के, ध्यान रखना जो रूट्स है इक्वेशंस के वो है इक्वल, वो है इक्वल, तो x की वैल्यू निकालो। तो उस क्वेश्चन में आप डायरेक्ट वैल्यू पुट करके ये वाला कि d is equal to b square minus four a c is equal to zero. अभी देख लोगे आने वाले दिनों में, ओके, अभी देख लोगे, मैं करवाऊंगा अभी इस टाइप के क्वेश्चंस। अब देखो एक और चीज रह गया है जीरोस। एक और चीज है क्वाड्रेटिक इक्वेशन में ना जीरोस होते हैं। अभी जो हम x की दो वैल्यू फाइंड किए थे ना, माइनस एट माइनस फाइव, क्या था इक्वेशन अगर याद हो तो, एक्स स्क्वायर प्लस में thirteen x plus forty is equal to zero, यही था ना, या फिर ए एक्स स्क्वायर प्लस में बी एक्स प्लस में सी। तो x की जो दो वैल्यू आती है ना उसको हम बोलते हैं शून्यक या फिर जीरोस। क्या बोलते हैं उसको? जीरोस। आई होप समझ में आ रहा होगा क्या होता है जीरोस। जो भी x की दो वैल्यू आ रही है उसको हम क्या बोलेंगे? जीरोस बोलेंगे, शून्यक। तो कितने हैं? बेसिकली दो है। कितने हैं? दो है। अगर आपसे फैक्टर ना निकाल के डायरेक्ट निकालने के लिए बोला जाए तो आप देखो कैसे कर सकते हो। सम ऑफ जीरोस जो होता है ना, सम ऑफ जीरोस वो होता है हमारा बेसिकली जैसे दो जीरोस है ना, हम उसको अल्फा प्लस अल्फा और बीटा कहते हैं, ठीक है। जो दो एक्स की वैल्यू उसको अल्फा और बीटा कहते हैं, अल्फा और बीटा यानी दो जीरोस, एक अल्फा एक बीटा। एक्स की दो वैल्यू है, एक वैल्यू अल्फा एक बीटा है। तो सम ऑफ जीरोस का फॉर्मूला होता है माइनस बी बाय ए। क्या होता है? माइनस बी बाय ए। ध्यान रखना a x square plus b x plus c, ये क्या है? ये इक्वेशन है। ओके, आज की क्लास थोड़ी टफ लगेगी आपको, थोड़ा थ्योरिकल है ना। कल करेंगे वो x plus one x is equal to p, जो SSC के जो टिपिकल क्लास है ना वो हम कल से स्टार्ट करेंगे, ठीक है। मतलब अगली क्लास यानी थर्ड क्लास जो होगी ना वो हमारी, ये बहुत जरूरी है समझ लेना। इसके क्वेश्चंस आते हैं एग्जाम में, ये जितने भी मैं अभी लिया हूं ये SSC के क्वेश्चंस है। तो सम ऑफ रूट्स क्या होता है? माइनस बी बाय ए। जैसे अब मुझे इस क्वेश्चन में निकालना हो अल्फा प्लस बीटा क्या होगा, तो मैं सीधा एक्स के साथ क्या है बी माइनस थर्टीन, क्योंकि इस क्वेश्चन में ए की वैल्यू वन है, बी की वैल्यू थर्टीन है और सी की वैल्यू फोर्टी है, तो माइनस बी अपॉन में ए, तो minus thirteen. Sum of zeros क्या है? माइनस थर्टीन। अब खुद जोड़ के देख लो, एक्स की दो वैल्यू आई थी माइनस एट और माइनस फाइव, यानी अल्फा माइनस एट था, बीटा माइनस फाइव था, ठीक है। अब ऐड करके देखो तो माइनस थर्टीन आएगा। ओके, अब देखो सम ऑफ रूट्स का फॉर्मूला क्या होता है, सॉरी सम तो मैंने बता दिया, सम ऑफ जीरोस, जीरोस को रूट्स भी कह सकते हैं। ओके, और एक होता है हमारा प्रोडक्ट ऑफ जीरोस, उसका फॉर्मूला होता है सी बाय ए, ठीक है। जैसे इस क्वेश्चन में अगर मुझे अल्फा इंटू बीटा लेना हो तो मैं सीधा eight into minus five, minus eight into minus five forty लिख सकता हूं ना। अब इस फॉर्मूले से चलते हैं सी बाय ए, तो सी कितना है चालीस और ए कितना है वन। देख रहे हो, सेटिस्फाई कर रहा है ना, सेटिस्फाई कर रहा है ना। तो ये दो फॉर्मूले हैं, बार बार यूज होते हैं, sum of zeros and product of zeros. I hope clear होगा यहां तक, I hope यहां तक क्लियर होगा। ओके, अब देखो इससे ना एक इक्वेशन और बनता है। अब जैसे फॉर एग्जांपल मुझे दे दिया एक क्वेश्चन में, मुझे ऐसे दे दिया कि बताओ कि अल्फा की वैल्यू है माइनस एट, बीटा की वैल्यू है माइनस फाइव, अल्फा की वैल्यू है माइनस एट, बीटा की वैल्यू है माइनस फाइव, यानी कि एक्स के दो वैल्यू है, दो जीरोस है, एक है माइनस एट और एक है माइनस फाइव। अब बताओ कि इक्वेशन कौन सा होगा, इक्वेशन निकालना। तो इक्वेशन का फॉर्मूला क्या होता है, देखो x square minus x into में सम ऑफ जीरोस प्लस में प्रोडक्ट ऑफ जीरोस, ये फॉर्मूला होता है, ठीक है। For example x square minus x into में अल्फा प्लस बीटा प्लस में अल्फा इंटू बीटा, ओके है। तो इस क्वेश्चन में अगर लें तो देखो x square minus x, alpha plus beta कितना था, minus eight minus five minus thirteen, plus में minus eight into minus five forty था। अगर आपको गौर से याद हो थोड़ी देर पहले मैंने यही इक्वेशंस तो बताया था, यानी कि अगर x की दो वैल्यू हमें पता हो तो हम इक्वेशन भी निकाल सकते हैं, हम इक्वेशन भी निकाल सकते हैं। I hope यहां तक प्रॉब्लम नहीं होगा। ओके, दो मिनट दो, मैं पानी पी लेता हूं। बेसिकली जो मैं आज तुम्हें सिखा रहा हूं ना, ये नाइन्थ और टेंथ दोनों क्लास को मिला करके है, तो इसीलिए थ्योरी में ज्यादा टाइम लग रहा है। अब एक और है जो कई बार आ जाता है, जैसे क्यूबिक इक्वेशन है, तो आपको बस याद करके लेना है, क्यूबिक इक्वेशन है।
क्यूबिक इक्वेशन का मतलब है इसमें एक वैल्यू अल्फा की होगी, एक बीटा होगा और एक गामा होगा। अल्फा बीटा गामा, ये तीन वैल्यू होगी। क्यूबिक मतलब ये वाला ए एक्स की क्यूब प्लस में बी एक्स स्क्वायर प्लस में c x plus c x plus में d is equal to zero, ये दे रखा है क्यूबिक इक्वेशन। ओके, अब इसमें भी आप सम ऑफ प्रोडक्ट ऑफ का फॉर्मूला होता है। फॉर एग्जांपल देखो, अगर आपसे पूछा जाए alpha plus beta plus gamma, तो इसका फॉर्मूला होता है माइनस बी बाय ए। दो मिनट देना मुझे। इसका भी फॉर्मूला क्या होता है? Minus b by a. Okay है। और अगर आपसे alpha into beta into gamma पूछ दे तो इसमें ध्यान रखना डी बाय ए होता है। जैसे उसमें था सी बाय ए ना, इसमें क्या होता है? डी बाय ए होता है, माइनस में minus d by a. Okay, और एक और होता है इसमें alpha into beta plus beta into gamma plus gamma into alpha is equal to c by a. ध्यान रखना यहां माइनस है, यहां पे नहीं है। ओके, अब कभी भी अगर इक्वेशन दे रखा है ना, तीन वैल्यू दे रखा हो या मान लो सम दे रखा हो, प्रोडक्ट दे रखा हो, तो आप इजीली अल्फा बीटा और गामा की वैल्यू निकाल सकते हो। तो ये फॉर्मूला है, इसको रट लो अगर यूज हो जाए तो ठीक है। वैसे मैंने देखा नहीं है SSC को आज तक ऐसे क्वेश्चन पूछते हुए, बट अगर आ जाए तो आप ऐसे अप्लाई कर देना। Can I start now? अब हम लोग अपनी क्लास पे चलें, क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। आई होप मैंने बहुत ज्यादा बोर आपको नहीं किया है। अब जैसे इस क्वेश्चन को देख लो, क्या कह रहा है, sum of the roots of the quadratic equation. इसमें ना आपको सम ऑफ द रूट्स निकालने हैं। बताओ भैया, सम ऑफ द रूट्स क्या होगा? सम ऑफ द रूट्स, एक इक्वेशन दे रखा है, क्या इक्वेशन है? X square plus six x plus eight is equal to zero, ये इक्वेशन दे रखा है। और what you need to find कि सम ऑफ द इक्वेशन क्या होगा। तो क्या हम एक्स की दो वैल्यू फाइंड करें? नहीं ना, इतना टाइम नहीं है। हमें पता है सम ऑफ रूट्स का फॉर्मूला होता है अल्फा प्लस बीटा का minus b by a. B क्या होता है? जो x के साथ है, कितना? सिक्स, तो माइनस सिक्स, और a क्या है? जो x के साथ है वन, तो minus six by one, minus six is your answer. देख रहे हो, डायरेक्ट आ जाएगा। अदरवाइज आप इक्वेशन सॉल्व करोगे दो वैल्यू आ जाएगी, इक्वेशन भी सॉल्व करोगे तो दो वैल्यू आ जाएगी, एक माइनस फोर, एक माइनस फोर और एक माइनस टू, दो वैल्यू आएगी जब सॉल्व करोगे ना इक्वेशन। ओके, अगर इसी में सम ऑफ द रूट्स पूछा जा, सॉरी मल्टीप्लीकेशन ऑफ रूट्स पूछा जाता अल्फा इंटू बीटा, तो क्या होता? एट अपॉन में वन एट। ओके, तो पहले वाले का आंसर क्या है? बी है। ध्यान रखना ये SSC के क्वेश्चन है। सेकंड देखो, आपसे पूछा गया है कि बताओ एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन जिसके रूट्स वन और माइनस थ्री है, क्या है? वन और माइनस थ्री है, तो वो क्वाड्रेटिक इक्वेशन कैसा दिखेगा? देखो रूट्स मतलब क्या है, जिसका मूल यानी उसकी वैल्यू, दो वैल्यू दे रखी है, कितनी? एक है alpha is equal to one, एक है beta is equal to minus three, beta is equal to minus three. तो देखो सबसे पहले क्या करो, आप सम ऑफ रूट्स निकालो, अल्फा प्लस बीटा, तो वन माइनस थ्री माइनस टू आ जाएगा, और एक इनका मल्टीप्लीकेशन निकाल दो तो one into minus three minus three आ जाएगा। क्लियर है? अब देखो फॉर्मूला क्या था, x square minus x into में sum of the roots plus में अल्फा इंटू बीटा। अब आपको वैल्यू पुट करनी है simple, x square minus x, alpha plus beta कितना निकाला माइनस टू, अल्फा इंटू बीटा कितना निकाला माइनस थ्री, तो देखो माइनस टू इधर आ जाएगा, एक्स स्क्वायर प्लस में two x minus three is equal to zero. ठीक है, ये हमेशा इक्वल टू जीरो होता है। ओके, अब देख लो ठीक इसी से मिलता जुलता इक्वेशन, तो आप देखोगे बी है, बी डिक्टो यही इक्वेशन है, बिल्कुल कुछ चेंज नहीं है, यही इक्वेशन है। आई होप क्लियर होगा। ओके, तो ये तो आसान क्वेश्चंस थे। अब देखो इसी क्वेश्चंस को घुमा फिरा के टफ कैसे किया जा सकता है। जैसे देखो क्या है, alpha and beta are the roots of the equation. Alpha और बीटा इसके रूट्स है, यानी दो वैल्यू है, six x square plus thirteen x plus seven is equal to zero के दो वैल्यू है, अल्फा और बीटा। आपसे पूछा है कि वो वाला इक्वेशन बताओ, वो इक्वेशन बताओ जिसका रूट है अल्फा स्क्वायर और बीटा स्क्वायर। तो पहले तो अल्फा बीटा निकालो। दो तरीके हैं, डायरेक्ट सॉल्व कर लो, चाहो तो डायरेक्ट सॉल्व कर सकते हो। कैसे? देखो सिक्स एक्स स्क्वायर था प्लस में थर्टीन एक्स था प्लस सेवन था। ओके, आप इसको फैक्टर करोगे तो देखो सिक्स एक्स स्क्वायर प्लस में six x plus seven x plus में seven is equal to zero. Six x common लिया, x plus one plus seven common लिया, एक्स प्लस वन, तो दो इक्वेशन आया, एक आया एक्स प्लस वन और एक आया है सिक्स एक्स प्लस सेवन। तो एक्स की दो वैल्यू आ गई है माइनस वन और माइनस सेवन अपॉन में सिक्स। ठीक है, तो अल्फा और बीटा क्या आया, अल्फा आ गया माइनस वन और बीटा आ गया माइनस सेवन बाय सिक्स। तो अल्फा कितना आ गया है आपका, अल्फा आ गया आपका माइनस वन और बीटा माइनस सेवन अपॉन में सिक्स। क्लियर है? ये दो वैल्यू हमने निकाल दी, तो अल्फा और बीटा तो आ चुका है। अब हमसे पूछा है कि वो इक्वेशन बताओ जिसके रूट्स अल्फा स्क्वायर और बीटा स्क्वायर हो। तो जब मैं अल्फा स्क्वायर करता हूं तो वो बन जाएगा वन, और जब मैं बीटा स्क्वायर करता हूं तो वो बन जाएगा फोर्टी नाइन अपॉन में थर्टी सिक्स। क्लियर है? अल्फा स्क्वायर वन और बीटा स्क्वायर 49 बाय 36। अब देखो इक्वेशन का फॉर्मूला क्या होता है, x square minus x into में सम ऑफ द रूट्स, यानी alpha square plus beta square plus में alpha square beta square, product of root. Okay, I hope ये समझ में नहीं आ गया होगा मैंने अल्फा स्क्वायर और बीटा स्क्वायर क्यों निकाला, क्योंकि इसका रूट्स ही अल्फा स्क्वायर और बीटा स्क्वायर है। तो देखो एक्स स्क्वायर माइनस में एक्स इंटू में सम करोगे तो क्या आएगा, वन प्लस ये करोगे तो 85 बाई 36 आ जाएगा। कितना आ गया है, 85 अपॉन में 36, और मल्टीप्लीकेशन करोगे तो प्लस में 49 अपॉन, सॉरी हाँ 49 अपॉन में 36, इन दोनों को मल्टीप्लाई करोगे तो 49 बाई 36। अब इक्वेशन क्या बन रहा है, यहां पे 36 है, यहां 36 नहीं है, यहां नहीं है तो यहां लगा दो 36 x square minus eighty five x plus forty nine is equal to zero, ये इक्वेशन आ जाएगा। 36 x square minus eighty five x plus forty nine is equal to zero, option number C. देख रहे हो ना, तो इस टाइप के क्वेश्चंस एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर देखो क्या कह रहा है, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है। Alpha beta are the roots of the equation. Equation दे रखा है, क्या है इक्वेशन? इक्वेशन दे रखा है two x square minus x plus one is equal to zero. आपसे अल्फा क्यूब बीटा क्यूब, आसान तो ये होगा कि इसको सॉल्व कर लो, अल्फा और बीटा निकाल दो और क्यूब कर दो, फॉर्मूला आ जाएगा। बट इतना आसान है नहीं, क्योंकि इसमें ना अगर सॉल्व करोगे ना तो एक्स की वैल्यू आएगी नहीं, इमेजिनरी आएगी। तो क्या करें, हमें निकालना है क्या, alpha cube plus beta cube, ये निकालना है। अब देखो कैसे कर सकते हो इसको। अगर इस क्वेश्चन को देखो तो क्या मैं अल्फा प्लस बीटा निकाल सकता हूं? अल्फा प्लस बीटा आ जाएगा माइनस बी बाय ए यानी वन बाई टू, ठीक है। और अगर मुझे अल्फा इंटू बीटा निकालना हो तो सी बाय ए यानी वन बाई टू। क्लियर है? अल्फा प्लस बीटा आ गया, अल्फा इंटू बीटा आ गया, alpha cube plus beta cube अब निकालना है। देखो क्या कर सकते हो, अल्फा प्लस बीटा का होल क्यूब क्या होता है, ए की क्यूब प्लस बी की क्यूब प्लस में three A B A plus B, ये फॉर्मूला है। आइडेंटिटी हम नेक्स्ट के नेक्स्ट क्लास में करेंगे, यानी पांचवी क्लास हमारी आइडेंटिटी पे होगी। जैसा जैसा चलता रहेगा मैं वैसे वैसे करवाऊंगा, ऐसा नहीं कि शुरू में ही सब करवा दिया, क्वेश्चन आता रहेगा मैं करवाता रहूंगा। अब देखो इस क्वेश्चन को, अल्फा प्लस बीटा क्या था, वन बाई टू, क्यूब करोगे तो वन बाई एट, ये निकालना है हमें, यही तो निकालना है। प्लस में three into alpha plus alpha beta कितना है, वन बाई टू, और यहां अल्फा प्लस बीटा कितना है, वन बाई टू। तो क्या मैं ऐसे कर सकता हूं कि alpha cube plus beta cube is equal to one by eight minus, ये उधर जाके माइनस हो जाएगा थ्री बाई फोर, ठीक है। सॉल्व करोगे इसको तो आ जाएगा minus five by eight, minus five by eight. ये देखो ऑप्शन नंबर ए। बहुत प्यारा क्वेश्चन था लेकिन दिमाग लगाना था, था इजी लेकिन दिमाग लगाना था, वरना नहीं होता ये क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ देखो क्या है, If alpha and beta are the roots of the equation as ax square plus bx plus c, तो बताओ अल्फा प्लस अल्फा अपॉन में बीटा स्क्वायर प्लस में बीटा अपॉन में अल्फा स्क्वायर की वैल्यू क्या होगी। देखो इक्वेशन दे रखा है, इक्वेशन है ए एक्स स्क्वायर प्लस में b x plus c is equal to zero, और हमें निकालना क्या है, हमें निकालना है अल्फा अपॉन में बीटा स्क्वायर प्लस में बीटा अपॉन में अल्फा स्क्वायर। तो देखो alpha cube plus beta cube upon में alpha square beta square. Actually में हमें यही तो निकालना है, पुराने क्वेश्चन की तरह हो गया ना, पीछे वाले क्वेश्चन की तरह अल्फा क्यूब बीटा क्यूब कैसे निकालना है अब आपको आ चुका है। क्या करोगे, देखो sum of the roots minus b by a, product of root c by a, और मैं अगर इसका क्यूब करूं तो माइनस बी के क्यूब अपॉन में ए के क्यूब। ठीक है, मैं सीधा फॉर्मूला में पुट कर रहा हूं। देखो ये फॉर्मूला था ना हमारा, ए की क्यूब प्लस बी के क्यूब प्लस में three a b a plus b. तो देखो ए के क्यूब ए प्लस बी का क्यूब किया तो माइनस बी का क्यूब अपॉन में ए का क्यूब आ गया, ए का क्यूब यानी alpha cube plus b cube, ये इसकी जरूरत नहीं है क्योंकि इसकी वैल्यू तो हमें निकालना ही है ना, प्लस में थ्री ए बी यानी alpha into beta c by a, a plus b यानी alpha plus beta minus b by a. तो कुल मिला के देखोगे alpha cube plus beta cube की वैल्यू आ जाएगी माइनस बी की क्यूब अपॉन में ए की क्यूब, ये इधर आएगा तो प्लस में थ्री सी बी अपॉन में ए स्क्वायर। क्लियर है? थोड़ा अच्छा क्वेश्चन है ये। अब देखो इक्वेशन ले लिया मैंने ए की क्यूब, तो ये आ जाएगा आपका माइनस बी के क्यूब प्लस में थ्री ए स्क्वायर सी, ये आ गया value alpha cube plus beta cube की। क्लियर है? अब पुट कर दो यहां पे, alpha square plus beta square क्या आ जाएगा, देखो इसी क्वेश्चन में alpha cube plus beta cube क्या दे रखा है, माइनस बी अपॉन में माइनस बी की क्यूब अपॉन में सॉरी प्लस में three a square c upon में ए की क्यूब। ये तो मैंने निकाल दी है alpha cube plus beta cube. Alpha square beta square क्या होगा, अल्फा बीटा का स्क्वायर कर दो यानी सी स्क्वायर अपॉन में ए स्क्वायर। तो ये देखो ये इससे कटेगा, एक ए बचेगा, ये आ गया आपका three a square c minus b cube upon में ए सी स्क्वायर। ये आंसर है। देख लो इससे मिलता जुलता कोई क्वेश्चन हो तो इसके अकॉर्डिंग तो नन ऑफ दीज आ रहा है, इसमें से तो थ्री ए बी सी आ रहा है, नन ऑफ दीज. चेक करते हैं कहीं हमने गलती किया है क्या। Alpha plus beta are the roots of the equation, तो सम ऑफ द रूट्स आ गया माइनस बी अपॉन में ए, प्रोडक्ट आ गया सी बाय ए, क्यूब किया माइनस बी क्यूब ए के क्यूब, ए की क्यूब प्लस बी की क्यूब, ये तो हमें निकालना ही था, प्लस में three alpha plus beta alpha beta c by a और माइनस बी बाय ए, ठीक है, माइनस बी क्यूब अपॉन में ए की क्यूब प्लस में थ्री सी बी अपॉन में ए स्क्वायर, ये भी ठीक है। इक्वेशन लिया ए की क्यूब माइनस बी की क्यूब, ए उधर मल्टीप्लाई होगा तो three a c b a b c, आ आ देखो ये थ्री ए सी बी था, यानी ए बी सी, ओके कोई दिक्कत नहीं है, three A B C upon में ए की cube, alpha square beta square C square by A square, A C square आएगा नीचे हमेशा। तो मुझे तो कहीं गलती नहीं दिखी है और नन ऑफ these ही इसका आंसर है, नन ऑफ these possible है, ओके ठीक है, नन ऑफ these इसका आंसर है। अगला क्वेश्चन देखो, question number six, roots of the equation two x square plus three x plus seven is equal to zero are alpha and beta. देखो एक इक्वेशन है टू एक्स स्क्वायर प्लस में थ्री एक्स प्लस सेवन। कभी भी इस टाइप का क्वेश्चन आए तो बेटर अल्फा और एक्स की वैल्यू फाइंड करने की कोशिश मत करना, थोड़ा टफ ही हो जाएगा वो, इजी नहीं होगा, थोड़ा टफ हो जाएगा। तो दो रूट्स है अल्फा एंड बीटा, तो हमें पता है कि अल्फा प्लस बीटा जो होगा ना वो माइनस थ्री बाई टू होगा और alpha into beta seven by two होगा। ये अब आपको पता चल चुका है। अब देखो निकालना क्या है, इसने बोला है हमें निकालना है, हमें निकालना है अल्फा बीटा की पावर माइनस वन प्लस में बीटा अपॉन में अल्फा, ये निकालना है। तो इसको लिख सकते हो अल्फा स्क्वायर प्लस में बीटा स्क्वायर अपॉन में अल्फा बीटा, इसकी वैल्यू फाइंड करनी है आपको। क्लियर है? अब देखो कैसे निकालोगे, अल्फा प्लस बीटा का होल स्क्वायर कर दो, तो हमें पता होना चाहिए A square plus A plus B का होल स्क्वायर का फॉर्मूला होता है A square plus B square plus two A B. तो देखो ए प्लस बी यानी इसका square nine by four alpha square plus beta square plus में टू इंटू में A B alpha into beta seven by two, तो टू से two cancel, alpha square plus beta square आ जाएगा आपका nine by four minus seven minus nineteen by four. क्या आ गया? माइनस नाइनटीन बाई फोर। आपको निकालना क्या था, इसकी वैल्यू। तो alpha square plus beta square तो आ गया माइनस नाइनटीन बाई फोर और अल्फा बीटा था सेवन बाई टू, टू कटा टू माइनस नाइनटीन बाई फोर्टीन, ये इसका आंसर आ जाएगा minus nineteen by fourteen, option number D. बहुत प्यारे क्वेश्चन है सारे। क्वेश्चन नंबर सेवन देखो, थोड़े अच्छे भी है, मतलब लेवल भी अच्छा है। Alpha and beta are the roots of the quadratic equation, alpha plus beta आठ दे रखा है, alpha minus beta two root five दे रखा है। Which of the equations, which of the following equations will have the roots alpha की पावर फोर एंड बीटा की पावर फोर। तो देखो अल्फा की पावर फोर एंड बीटा की पावर फोर उसी इक्वेशन में होगा जो इक्वेशन इसको फॉलो करेगा, x square minus x into में अल्फा की पावर फोर प्लस में बीटा की पावर फोर माइनस अल्फा की पावर फोर बीटा की पावर फोर। क्लियर है? हमें यानी इसकी और इसकी वैल्यू निकालनी है। दे क्या रखा है हमारे पास? हमारे पास दे रखा है अल्फा प्लस बीटा कितना एट और अल्फा माइनस बीटा कितना दे रखा है टू रूट फाइव। सॉल्व करें तो टू अल्फा आ जाएगा आपका eight plus two root five, alpha की वैल्यू आ जाएगी फोर प्लस रूट फाइव। कोई दिक्कत? ये अल्फा आ चुका है हमारा, ठीक है। ये क्या आया हमारा अल्फा। ऐसे ही अगर मुझे बीटा निकालना हो तो मुझे माइनस करना पड़ेगा, तो two beta is equal to eight minus two root five, तो बीटा क्या आ जाएगा Four minus root five. Clear है? मैंने इस इक्वेशन को सॉल्व किया और एक इस इक्वेशन से अब तक दो वैल्यू आ चुकी है, एक अल्फा की फोर प्लस रूट फाइव और एक बीटा की four minus root five. Clear है? ये आ रखा है। अब हमें निकालना अल्फा की पावर फोर, बीटा की पावर फोर, माइनस अल्फा फोर और बीटा फोर, ये हमें निकालना है। अब जरा गौर से देखो, अल्फा इंटू बीटा क्या आ रहा है? अगर आप देखोगे अल्फा इंटू बीटा आ रहा है four into four sixteen minus five eleven. Okay, that means कि ये माइनस इलेवन की पावर फोर है। ओके, ये क्या है? माइनस इलेवन की पावर फोर है और सारी वैल्यू सेम है तो क्रॉस चेक करके कोई फायदा है नहीं, ठीक है। तो इसको सॉल्व करने की जरूरत है नहीं ग्यारह की पावर फोर, क्योंकि चारों वैल्यू सेम है। अब देखो अल्फा की पावर फोर कैसे निकालोगे? पहले आप अल्फा स्क्वायर निकालो। अल्फा की वैल्यू कितनी थी? फोर प्लस रूट फाइव। अगर मैं अल्फा स्क्वायर निकालूं तो पहले तो सिक्सटीन प्लस में फाइव प्लस में एट रूट फाइव, तो अल्फा स्क्वायर आ जाएगा मेनली ट्वेंटी वन प्लस में एट रूट फाइव। यहीं से आपको पता होना चाहिए कि बीटा स्क्वायर आ जाएगा twenty one minus eight root five, ठीक है, क्योंकि बीटा में बस माइनस का ही तो फर्क है। ओके, अब देखो अल्फा की पावर फोर हमें इसका स्क्वायर करना पड़ेगा, तो फोर फोर्टी वन प्लस में चौसठ इंटू पांच कितना होता है? अठी अठी चौसठ इंटू में पांच, थ्री हंड्रेड ट्वेंटी प्लस में इक्कीस इंटू में आठ, एक सौ अड़सठ, three thirty six root five. Clear है? ये मैंने अल्फा की पावर फोर निकाला है। अब देखो अगर मुझे बीटा की पावर फोर भी निकालना हो ना, दिमाग लगाना, इसका अगर फोर करोगे ना तो ये फोर फोर्टी वन ही रहेगा, ये थ्री ट्वेंटी ही रहेगा, ये minus three three six root five हो जाएगा। और जब आप इनको ऐड करोगे, क्योंकि यहां ऐड करना है ना, तो ये कट जाएगा, सॉरी ये कट जाएगा, ये नहीं कटेगा। तो ये कितना आ रहा है? चार सौ इकतालीस, तीन सौ बीस, सात सौ इकसठ, सेवन सिक्सटी वन। तो ये two two fifteen twenty two, fifteen twenty two ये आ गया ना। कितना आसान था, बहुत आसान था, लेकिन इक्वेशन से और आ, एक तरह से आपको सॉल्व करना आना चाहिए, अप्रोच आना चाहिए मल्टीप्लीकेशन का। ओके, और हम शुरू से करते आ रहे हैं तो आपको आना चाहिए। और ये सब बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब देखो, अब थोड़े आसान आसान क्वेश्चन आएंगे। ये कुछ one solution, no solution और इनफाइनाइट सॉल्यूशन पर है, ठीक है। वन सॉल्यूशन कब होता था अगर याद हो तो, जब ए वन अपॉन में A two not equal to B one upon में बी टू हो। नो सॉल्यूशन कब होता था? जब मैनी सॉल्यूशन हो, यानी ए वन अपॉन में ए टू, सॉरी ये तो इनफाइनाइट सॉल्यूशन था ना, बी वन अपॉन में B two is equal to C one upon में सी टू। और नो सॉल्यूशन का था ए वन अपॉन में A two is equal to B one upon में B two is not equal to C one upon में सी टू। ये तीनों आपको पता होना चाहिए। अब देखो इस क्वेश्चन में हमसे पूछा है इसमें दे रखा है दो इक्वेशंस है, कितने इक्वेशन है? दो इक्वेशन है। इस टाइप के क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं। सेवन एक्स प्लस में eight k y minus sixteen is equal to zero, और दूसरा दे रखा है फोर्टीन एक्स प्लस में one hundred twelve y minus twenty one is equal to zero. ये दो पेयर्स ऑफ इक्वेशंस है। हमें ना k की वैल्यू निकालनी है जिसके लिए ये ना इनकंसिस्टेंट हो, और इनकंसिस्टेंट बोलते हैं पैरेलल में। इनकंसिस्टेंट यानी कि सिस्टम असंगत कब होता है? असंगत जब होता है वो पैरेलल लाइंस हो, जब वो पैरेलल लाइंस हो, ध्यान रखना, जब वो पैरेलल लाइंस हो तो उस केस में क्या होता है, ए वन अपॉन में ए टू, ए वन अपॉन में A two is equal to B one upon में बी टू, एट के अपॉन में वन हंड्रेड ट्वेल्व। ओके है, देखो कैसे कटेगा, सात से कटा दो, दो से कटा ये फिफ्टी सिक्स, एट से कटा सेवन, तो के की वैल्यू आ गई सेवन। कितना आसान है, और कितना आसान लोगे, के की वैल्यू सेवन, ये इसका आंसर हो जाएगा एट्थ का डी। और ज्यादातर जो क्वेश्चन आएगा ना इसमें ध्यान रखना वो यही वाला आएगा जिसमें ना आपसे पी की वैल्यू पूछी जाएगी और वो या तो पैरेलल होगा या इनफाइनाइट सॉल्यूशन होगा, क्योंकि वन सॉल्यूशन वाले क्वेश्चन से बनेंगे ही नहीं। देखो क्या कह रहा है, if if two lines this and this have infinite number of solution, infinite यानी a1 upon में a2 is equal to b1 upon में b2 is equal to c1 upon में c2, then what are the value of p and q? P और q, तो देखो क्या होगा, p upon में 2 is equal to 6 upon में q is equal to 3 upon में 3, ठीक है, यानी p upon में 2, 6 upon में q, 3 upon में 3, ये इक्वल होगा, 3 अपॉन में 3 1 होता है ना, दैट मींस कि p की वैल्यू 2 होगी। दैट मींस कि देखो दो बटा दो एक होता है तो p की वैल्यू 2 आ गई और q की वैल्यू क्या आएगी, 6 आएगी, तो 2 एंड 6, ध्यान रखना 2 एंड 6, 6 एंड 2 नहीं, क्योंकि इनफाइनाइट सॉल्यूशन है। तो इसी टाइप से क्वेश्चंस पूछेंगे आपसे। अब जैसे क्वेश्चन नंबर टेंथ है, सॉल्व द क्वाड्रेटिक इक्वेशन। थोड़ी सी गलती है इसमें ना कुछ, क्वेश्चन नंबर टेंथ मैं ना इसको आ, अगले क्लास में ऐड कर दूंगा क्योंकि इसमें ना टाइपिंग एरर है, दिख नहीं रहा। ए एक्स स्क्वायर माइनस, वैसे देखो क्योंकि एग्जैक्टली वन सॉल्यूशन है तो हमें पता है ये कब होता है। वन सॉल्यूशन मतलब होता है इक्वल सॉल्यूशन, तो वो तब होता है जब d is equal to zero हो, यानी b square minus four a c is equal to zero हो। तो ये इक्वेशन इस टाइप से हो सकता था, a x square minus five x plus two is equal to zero. ये इस टाइप से इक्वेशन आ सकता है, ये प्लस टू या माइनस टू होगा, तो बी स्क्वायर कितना आ जाएगा, फाइव का square twenty five minus four A कितना है ये और सी कितना है two is equal to zero. अगर ये माइनस टू है तो, तो इस केस में तो हमारा ए की value minus twenty five by eight आ रही है। ठीक है, मैं देख लूंगा, नेक्स्ट में ऐड कर लूंगा इसको। ओके, टाइपिंग एरर है। आज का लास्ट क्वेश्चन देख लो। The roots of the equations will be equal, बताओ आर की क्या वैल्यू होगी। देखो इसके रूट्स इक्वल है, तो रूट्स इक्वल का मतलब क्या है कि डी स्क्वायर, सॉरी डी जो है वो जीरो है। डी क्या होता है, B square minus four A C, ये क्या है, ये जीरो है। बी स्क्वायर यानी कि माइनस आर का स्क्वायर, तो R square minus four A कितना है नाइन, सी कितना है minus eighty one is equal to zero. तो देखो R square is equal to thirty six into eighty one, ये उधर जाएगा तो प्लस हो जाएगा, वैसे माइनस फोर ए सी, आ ठीक है, ये आ जाएगा। ओके, ये भी प्लस में होना चाहिए यार, क्योंकि अगर ये माइनस होगा तो यहाँ इसको प्लस कर देना, B square minus four A C. तो अब देखो थर्टी सिक्स और एटी वन, इसका रूट क्या होता है, छत्तीस का छह होता है और एटी वन का नाइन होता है, तो nine into six fifty four, plus minus fifty four, क्या होगा, प्लस माइनस फिफ्टी फोर। कई बार आपने देखा होगा प्लस माइनस होता है, कई बार नहीं होता है। देखो हमेशा ध्यान रखना, ये बहुत सिंपल सा लॉजिक है। अंडर रूट सिक्सटीन अगर आपसे पूछा जाए ना, समझना इस चीज को, ठीक है। वैसे ये क्वेश्चन खत्म हो चुका है, ये थोड़ा सा अलग सा कंसेप्ट है। अगर कभी भी x square is equal to sixteen हो तो x की वैल्यू आएगी, x की वैल्यू आएगी प्लस माइनस फोर, क्लियर है। और कभी भी अगर x की वैल्यू अंडर रूट सिक्सटीन दे रखा है तो उस केस में x की वैल्यू आएगी फोर, ठीक है। ये बहुत माइनर सा डिफरेंस है, लेकिन बच्चे इसमें गलती करते हैं, ओके, और बहुतों को पता नहीं रहता, बट अब आपको पता है, ओके। तो थैंक यू सो मच, मिलता हूं अगली क्लास में। आई होप क्लास पसंद आई होगी, थोड़ी लंबी है बट बहुत इंपॉर्टेंट है। कल हम करेंगे x plus one by x वाला, यानी अगली क्लास में जो यूट्यूब पर आएगा। पेड वाले बच्चे प्लीज होमवर्क कर लेना, और होमवर्क के साथ मिलते हैं अगली क्लास में। Thank you so much.